अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम लोग क्वेश्चन आंसर्स कर रहे थे जुडिशरी चैप्टर का, तो उसमें हमने दो क्वेश्चन डिस्कस किए, फर्स्ट एंड सेकंड। तो आज की वीडियो में हम और एक क्वेश्चन इसमें और भी जो क्वेश्चन है आपके एक्सरसाइज चैप्टर में, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन वन हम लोगों ने डिस्कस किया। I hope आप लोगों ने लिखा भी होगा, कॉपी पे नोट भी किया होगा। क्वेश्चन नंबर टू भी हमने डिस्कस की है। तो नेक्स्ट जो आज का हमारा जो क्वेश्चन है, इसमें क्या कहा गया है, in the following illustration fill in each tiers with the judgment given by the various court in the Sudha Goyal case, check your response with other in the class. ठीक है, तो इसमें क्या कहा क्या कहा गया है, जो भी जजमेंट आपके बुक पे दिया है ए बी सी करके, तो इसमें आपको देखना है कि सुधा गोयल की केस में, ठीक है, तो आ, जो अलग अलग कोर्ट से उनका क्या जजमेंट दिया गया था, इस चीज़ को हम लोग इसमें फिल करेंगे। ठीक है, तो सुधा गोयल जो आ, केस में जैसे हमने देखा था कि सुधा गोयल के आ, सुधा और लक्ष्मण की मैरिज के बाद जो है शकुंतला उसकी जो मदर इन लॉ है या उसका जो ब्रदर इन लॉ है लक्ष्मण के, तो आ, सुधा के, तो इन्होंने इसके ऊपर मतलब सुधा के फैमिली मेम्बर ने एक केस दर्ज की, क्योंकि शादी के बाद वो उसको आग लगा के वो जला दिया गया था। तो अब इसमें जो है अलग अलग जो इस केस को, ठीक है, तो डिफरेंट लेवल ऑफ कोर्ट में गया, कोर्ट में जब इसको दर्ज किया तो अलग अलग लेवल ऑफ कोर्ट में क्या क्या डिसीजन दिया, क्या क्या जजमेंट दिया इस केस के ऊपर, इसको हम लोग देखेंगे। आप लोगों को मैंने आ, जो टॉपिक में भी आपको मैंने अच्छे से समझाई थी डिफरेंट लेवल ऑफ कोर्ट, जैसे कि हमने डिफरेंट लेवल ऑफ कोर्ट्स को पढ़ा था, तो उसमें जो है मैंने आपको वो चीज़ समझाने के लिए कि डिफरेंट लेवल ऑफ कोर्ट्स जो है एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होते हैं या एक दूसरे से कनेक्ट कनेक्शन में होता है, ज़रखनी चीज़ पोंगा जनता देरी केस के थ्रू, इस केस के ज़रिए हम लोग मैंने आप लोगों को समझाए थे वीडियो में। तो I hope आप लोगों को ये याद होगा कि लोअर कोर्ट ने या सबसे जो लोअर लेवल पे जो कोर्ट है इन या जो ट्रायल कोर्ट जिसे हम इसको कहेंगे, उसमें क्या डिसीजन दिया, फिर इसके बाद सेटिस्फेक्शन नहीं होने की वजह से फिर अदर कोर्ट में यानी हाई कोर्ट में मूव किया, तो वहाँ पे क्या डिसीजन दिया, उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट है उसका क्या डिसीजन आया, क्या जजमेंट आया, इन चीज़ों को आप लोगों को आप लोगों ने आ, जो आपके चैप्टर है टॉपिक में आप लोगों को मैंने अच्छे से समझाई थी। तो आज हम आंसर में फिर इसी चीज़ को हम लोग रिवाइज़ करने वाले हैं कि सुधा गोयल के केस में, ठीक है, क्वेश्चन पे आंसर है, सुधा गोयल के केस को जो है हमने क्या करना है, दोबारा से पढ़ के इसमें जो जो जजमेंट दिए थे Each tiers with the judgment given by the various court ठीक है? जो वेरियस कोर्ट ने, जो अलग अलग कोर्ट ने जो जजमेंट दिए थे सुधा गोयल के केस में तो इसको हमने इलिस्ट्रेट करना है, इसको हमने दोबारा से इस चीज़ में लिखना है। तो इसमें क्या कहा, सबसे पहला जो लोअर कोर्ट ने जो डिसीजन दिया था, आप लोग इसको पॉइंट में इस तरह से लिखेंगे, lower court, the lower court convicted Lakshman, his mother Shakuntala and his brother in law sorry and and her sorry her brother in law Subhash Chandra and and sentenced all three of them to death ठीक है? तो लोअर कोर्ट ने क्या डिसीजन क्या जजमेंट दिया था कि सारे गवाह सबूत को देखने के बाद या गवाहों को देखने के बाद लास्ट में जो जजमेंट दिया था लोअर कोर्ट ने कि तीनों को जो है इन्होंने सेंटेंस टू डेथ यानी सज़ाए मौत दे दी थी, ठीक है? लेकिन जब ये लोग जैसे कि लक्ष्मण की जो फैमिली मेंबर्स है या लक्ष्मण है, ये लोअर कोर्ट यानी ट्रायल कोर्ट से ये जजमेंट के ट्रायल कोर्ट की जो जजमेंट है इस पर ये मतलब इनको ये सही नहीं लगा तो इन्होंने इन्होंने ये मूव किया, इन्होंने अपने केस को हाई कोर्ट में दर्ज किया। तो हाई कोर्ट में क्या डिसीजन आया था कि they the high court acquitted acquit यानी मिसाल किसी को अगर किसी मतलब क्राइम से अगर हम रिलीज़ करते हैं, क्राइम से उसको छोड़ देते हैं क्राइम करने के बाद, तो उस चीज़ को हम एक्वाइटेड कहते हैं, जैसे मैंने आपको चैप्टर में भी समझाई थी। The high court acquitted Lakshman, Shakuntala and Subhash Chandra, ठीक है? तो इन तीनों को हाई कोर्ट ने छोड़ दी थी। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट था, ठीक है, ठीक, अब यहाँ से जो है सुधा के जो फैमिली मेंबर्स है इन्होंने इस केस को फिर कहाँ कहाँ तक ले गया, सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट में लक्ष्मण की सॉरी सुधा के फैमिली नहीं बल्कि अदर सोशल ऑर्गेनाइजेशंस थे या जो वुमेन ऑर्गेनाइजेशन थे, सॉरी वुमेन ऑर्गेनाइजेशन थे, इन्होंने सुधा गोयल के इस केस को जो है सुप्रीम कोर्ट तक ले गया था, सुप्रीम कोर्ट में दिया, क्योंकि उनको लगा कि ये जो जजमेंट है ये सही नहीं है, सुधा के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। तो इस वजह से जो है बाकी जो अदर वुमेन ऑर्गेनाइजेशन है इन्होंने इस केस को हाई कोर्ट तक पहुंचा दी। फिर हाई कोर्ट में क्या दिया कि दस सॉरी सुप्रीम कोर्ट तक, तो the Supreme Court founded Lakshman and his mother guilty, ठीक है, but acquitted the brother in law, ठीक है। तो लक्ष्मण और उसके माँ को जो है गिल्टी ठहराया गया, लेकिन जो लक्ष्मण है उसका ब्रदर इन लॉ जो है एक्वाइटेड, उसको छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि because they did not have, जैसे आप चैप्टर में भी मैंने आपको समझाई थी, बताई थी कि because they did not have enough evidence against him, ठीक है, उन, ठीक है। सो सुधा के, ठीक है, इस लक्ष्मण के ब्रदर जो है यानी सुभाष चंद्र, उसके अगेंस्ट है कोई मतलब पक्का एविडेंस नहीं मिलने की वजह से इसको छोड़ दिया था, ठीक है। तो the Supreme Court decided to send the accused to prison for life, ठीक है। तो फिर इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया to send the accused to prison for life, ठीक है। तो उसके लक्ष्मण और उसके माँ को पूरे ज़िंदगी के लिए जेल में जेल में भेजा, भेज दिया, ठीक है। तो this was all about this question. Now let's move to the next question, that is question number four. Keeping the Sudha Goyal case in mind, ठीक है, सुधा गोयल केस को हमने माइंड में रख के क्या करना है, टिक द सेंटेंसेस, ठीक है, that are true and correct the one that are false, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है कि सुधा गोयल के केस को माइंड में रख के हमें जो सही यहाँ पे जो सेंटेंसेस दिया है उसको हमने ट्रू, ठीक है, that are true and correct the one that are false, ठीक है, जो सही है जो करेक्ट है उसको हमें ट्रू देना है, ट्रू लिखना है, और जो गलत है उसको हमने फॉल्स, जो स्टेटमेंट जो दिया है उसको हमने फॉल्स यहाँ पे लिखना है। तो आपके जो क्वेश्चन इसमें पहला जो स्टेटमेंट है, जो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे दिया है sentence A part, the accused took the case to the High Court because they were unhappy with the decision of the trial court, ठीक है। तो जो एक्यूज्ड लोग थे या जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया था, जिन्होंने ये जुर्म किया था, जैसे लक्ष्मण और उसकी माँ, इन्होंने इस केस को कहाँ पे पहुँचाया लोग, कहाँ तक ले गया, हाई कोर्ट में। खिस पिंदे मा खिस पिना चाहिए, क्यों? क्योंकि वो लोग ट्रायल कोर्ट के डिसीजन पे वो लोग बिल्कुल खुश नहीं थे, क्योंकि ट्रायल कोर्ट में जो डिसीजन लिया गया वो उनको सही नहीं लगा, तो इन्होंने हाई कोर्ट में मूव किया। तो हाई कोर्ट ने जो है इनको क्या डिसीजन, क्या जजमेंट दिया था वो आप लोगों को पता है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये क्या है, ट्रू है, ठीक है। इसको आंसर आपको क्या लिखना है, ट्रू, ठीक है। चाहे सा पता होते क्योंकि जो पहला कौन ट्रायल कोर्ट में सुधा के फैमिली मेम्बर्स ने ट्रायल कोर्ट में इसके इनके अगेंस्ट केस जो है दर्ज किया ट्रायल कोर्ट में, लेकिन ट्रायल कोर्ट ने सारे सबूत और गवाहों के को मद्देनज़र रखते हुए इनको क्या किया था, सज़ाए मौत सुनाई थी। लेकिन जो लक्ष्मण जो एक्यूज्ड लोग थे, जो लक्ष्मण और उसके माँ जो है वो उस इस इन ट्रायल कोर्ट के डिसीजन से बिल्कुल खुश नहीं थे, तो इन्होंने क्या किया, हाई कोर्ट में मूव किया। तो ये स्टेटमेंट सही है, आप सबको पता है, तो इसका आंसर क्या आएगा, ट्रू। Now इसमें क्वेश्चन नंबर फोर में और एक पार्ट है, B part. They went to the High Court after the Supreme Court had given its decision, ठीक है। तो ये लोग कहाँ पे गया लो, they went to the High Court, High Court में गया after the Supreme Court had given its decision, ठीक है। क्या कहा, क्या कह रहा है इसमें, वो लोग हाई कोर्ट में सोंग लो, थोड़ा हाई कोर्ट यहाँ सोंग लो कब गया? After Supreme Court had given its decision, यानी सुप्रीम कोर्ट इस डिसीजन तंग सरग्या पुना खो हाई कोर्ट yang move बस पिन लो। बस पिन मा बस पिन दे, क्योंकि हाई कोर्ट के बाद ही सुप्रीम कोर्ट आता है। सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर पे होता है, सुप्रीम कोर्ट से यंग हाई कोर्ट यहाँ योमा न्यंचमेन, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट है जो है क्या है? फॉल्स है, ठीक है। क्या चा चा फॉल्स है? They can not go to the High Court after Supreme Court had given its verdict or decision, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ा जो कोर्ट होता है तो उसके आगे कोई नहीं होता है, मतलब कोई बड़ा या कोर्ट चिम्यों मत छना सुप्रीम कोर्ट या आपसे यहाँ हाई कोर्ट में जो है नहीं आ सकता। They went to the High Court after the trial court had given its decision, ठीक है। तो ट्रायल कोर्ट में, ठीक है, वो लोग हाई कोर्ट में कब जा सकते हैं? जब ट्रायल कोर्ट अपना डिसीजन देता है, ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट में मूव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल है, इसका हमने एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पे लिखा है। तो नेक्स्ट आपके क्वेश्चन नंबर थ्री थ्री में, सॉरी फोर में सी पार्ट और एक स्टेटमेंट इसमें दिया है, If they do not like the Supreme Court verdict, यानी अगर वो लोग सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को पसंद नहीं करते या सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन से सेटिस्फाइड नहीं है, तो the accused can go back again to the trial court, ठीक है। तो ये जो एक्यूज्ड जो है, क्या अगर सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का खून खुश मछाना या दोबारा ट्रायल कोर्ट ला मूव पा न्यंची ना लो या न्यंचिन यानी सुन लो, ठीक है। तो मैंने अभी अभी आपको पिछले स्टेटमेंट में बताया कि सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ा कोर्ट होता है, वहाँ से कोई नीचे वाले कोर्ट में नहीं आ सकता, ठीक है। उसके सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो है फाइनल, ठीक है। तो आंसर में क्या है, ये जो आंसर है ये क्या है? फॉल्स है, ठीक है। If they do not like the Supreme Court verdict, the accused cannot go back again to the trial court since the Supreme Court is at the highest rank of the judi- judiciary pyramid, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया पिरामिड स्ट्रक्चर में सुप्रीम कोर्ट सबसे ऊपर आता है, सबसे एपेक्स पे आता है। तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद जो है ट्रायल कोर्ट में या हाई कोर्ट में नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट सबसे हाईएस्ट रैंक पे होता है, ठीक है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये फॉल है, ठीक है। तो इसमें हमने क्वेश्चन नंबर थ्री और फोर दोनों को डिस्कस किया इस वीडियो में। आ, तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। और इसको आपको क्या करना है, कॉपी पे नोट करके रखना है, ठीक है। मैं बार बार हर वीडियो में यही कह रही हूँ, कॉपी पे नोट करके रखिएगा और इसको याद भी करना है, ठीक है। वेरी सिंपल एंड ईजी है, क्योंकि जो हमने चैप्टर में पढ़ा सेम वही चीज़ हम लोग यहाँ पे करने कर रहे हैं, वही सेंटेंसेस हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें कोई मुश्किल नहीं होगा। तो आप लोग इसको अच्छे से याद करेंगे, ठीक है। Thank you.